Hello everyone, आज हम लोग DNA replication के बारे में पढ़ेंगे. DNA replication में क्या होता है? सबसे पहले, original DNA से किस तरह से new DNA की strands बनती है. इसका मतलब है कि किस तरह से हमारी जो original DNA की strand है, वहां से उसके copies बनेंगे. DNA replication क्या होता है? DNA replication एक procedure होता है, producing two identical copy of DNA from one original DNA molecule. It involves the separation of two strands. ये दो strands, जो हमारी DNA की strands होती है, उसको दो भागों में divide करता है, और उन भागों को इस्तेमाल करके new complementary strands बनाता है. इसमें कुछ enzymes helpful होते हैं, कुछ proteins होती हैं, matter lines होती हैं. इस image में आप देख सकते हैं, कि यहाँ पर हमारे पास DNA की strands हैं. इस DNA की strands से, next, यहाँ पर देखिए, DNA की strands, यह parental strand होई, कुछ enzymes का involvement हुआ, यहाँ enzymes के involvement की वज़े से, यह दो भागों में divide हो गई. इसका separation हुआ, इन DNA की strands का separation हुआ, और उसके बाद, एक new strands आके, यहाँ पर bind करने लग गई, और यह formation हो गया, finally, हमारे new DNA का. तो यहाँ पर हमारे पास, यह number of 1 थी, और यहाँ पर हमारे पास, number of 2 DNA strands हो गई. यही सारा procedure होता है, हमारा DNA replication का. यह जो हमारा पूरा procedure है, यह semi-conservative nature है. Semi-conservative nature of DNA के, according replication procedure के बाद, double helix जो हमारा DNA होता है, consists of one parental strand. यहाँ पर यह हुआ DNA की strand. यहाँ से यह हमारी one-one parental strand आई, और यहाँ से हमारी एक और strand जुड़ गई. तो यह parental strand से, जो हमारी दो नई बनी हुई है, यहाँ पर पूरी तरह से parent का जो DNA है, वो transfer नहीं हुआ है, ठीक है? इसलिए इसको semi-conservative बोलते हैं, यह semi, यह पूरी तरह से conserve नहीं हो पाया है, इसलिए इसको semi-conservative nature of DNA बोलते हैं. अब यहीं हम पढ़ेंगे, आगे, कि यह, जो procedure है, यह होता कैसे है, यह कितने-कितने steps में होते हैं, इसी को हम लोग detail में अभी आगे पढ़ने वाले हैं. तो यह procedure पूरा क्या हुआ? कि single जो हमारा DNA है, इसका किस तरह से separation होगा, किस तरह से इसमे new strands बनेंगे, कौन-कौन से enzyme involved होंगे. अगर हम लोग location की बात करें, तो हमारा जो DNA replication है, यह prokaryotes में, cytoplasm में होता है, और यह eukaryotes में यह nucleus में होता है. और कौन-कौन से enzymes इसमें involved है? इसमें helicase enzyme involved है, जो कि एक unzipping enzyme की तरह काम करता है, unzip करता है यह, DNA polymerase help करता है, जो कि एक builder enzyme की तरह help करता है, RNA primase, जो primers को लेके आएगा, as an engineer work करेगा, और last में हमारे lygase work करता है, जो कि as an gluing agent work करते हैं, तो यह main four enzyme involved होते हैं, हमारे DNA replication में. Location जैसे कि हमने बता है, prokaryotes, eukaryotes के अलग-अलग होते हैं, तो इनमें और भी काफी सारे enzymes हमारे involved होते हैं, बट यह main four enzymes हैं, जो सबसे ज़दा helpful होते हैं. पहले unzip किया जाता है, फिर इसमें building blocks बनाई जाती हैं, primers help करता हैं, और last में उसको glue करके, fresh हमारी जो strands हैं, वो बन जाई जाती है. सबसे पहला जो हमारा step होता है, वो formation of replication fork होता है. Replication fork बनाने से पहले, वो बनता कैसे हैं, कैसे enzymes इसमें involved होते हैं, वो हम यहापे पढ़ते हैं. तो देखिए, DNA की जो strand होती है, या आप लोग जानते हैं, कि वो anti-parallel strand होती है. Anti-parallel मतलब, अगर DNA का कोई strand 5' से 3' direction में होगा, तो उसी की जो parallel वाली strand होगी, वो 3' से 5' direction में होगी. इसी direction को बूला जाता है, anti-parallel direction, anti-parallel DNA strands, ठीक है? तो एक अगर हमारी 5' से 3' direction में होगी, तो दूसरी हमारी 3' से 5' direction में होगी. इसी को हमारा बूला जाता है, anti-parallel strand of DNA. यहाँ पर आप इधर देख सकते हैं, यह हमारी 3' हुई, यह हमारी 5' हुई. यह हमारे 2 strands of DNA है. यह हमारे bases है, A, T, G, C. यह hydrogen bond से binded होते हैं. यहाँ sugar phosphate की backbone है. तो यह तो normal structure हो गया. ठीक है? अब हम बात करता है, recognition of origin of replication. यह origin of replication को ढूलने से पहले, हमें सबसे पहले पता होना चाहिए, DNA के strengths के बारे में. तो DNA की जो हमारे bases होते है, यह hydrogen bond से जुड़े हुए होते हैं. दोनों strengths के पास nucleotides present होते हैं. इन nucleotides को A, A adenine, thymine, bases बोला जाता है, हमारे जो adenine, thymine होते हैं. यह bases आपस में कैसे मैंने बूला था? hydrogen bond से जुड़े हुए होते हैं. तो ये किस तरह से रहेगा, अगर adenine है, तो वो double bond of thymine रहेगा, अगर guanine है, तो वो triple bond of hydrogen के triple bond के संग, cytosyn के संग bind रहेगा, इसमें double bond रहते है hydrogen का और इसमें triple bond होते है hydrogen का, अब इस first step में होता क्या है, recognition strengths होती है, recognition of origin of replication होती है, ये जो double strand DNA molecule है, इस double strand molecule में एक region होता है, जहाँ पर adenine और thymine वाला sequence होता है, किस तरह से रहेगा, adenine और thymine वाला sequence, यहाँ मैं आपको बताती हूँ, तो ये जैसे कि हमारे DNA की ये strand हुई, इस DNA के strand में, A, T, तो जहाँ पर maximum हमारा adenine और thymine का ये sequence रहेगा, इस sequence को बूला जाता है, origin of replication, तो जैसा कि हमने बात की थी, कि DNA replication के लिए, DNA के दोनों strengths को separate करना होता है, तो हमें commonly पता ही है, कि अगर हम GC content वाले किसी भी area को select करते हैं, तो यहाँ पर क्या है, three hydrogen bonds के basis होते हैं, three hydrogen bonds होते हैं, ठीक है, यहाँ पर double hydrogen bonds होते हैं, तो जादा मजबूत कौन सा होगा, जो हमारा GC content होगा, वो बहुत जादा मजबूत होगा, उसकी पकड बहुत जादा heavy होगी, और heavy होने की वज़े से, इसका breakdown करना बहुत जादा मुश्किल हो जाता है, ठीक है, और अगर हम लोग यह वाला origin select करते हैं, तो यहाँ पर double hydrogen bonds से, यह दुनों आपस में जुड़े हुए हैं, तो इनको तोड़ना comparatively easy हो जाता है, ठीक है, तो easy होने की वज़े से, 80 जो हमारी sequence होते हैं, इसको हम लोग select करते हैं, for the formation of replication 4, इस diagram में आप देख सकते हैं, यह वाला जो selection है, यह वाला जो area है, यह हमारा DNA का जो sequence है, इसको point of origin कहा गया है, यही पर maximum जो है, वो A, T sequence रहा होगा, यहां हमारा सबसे पहला enzyme आता है, helicase enzyme, helicase enzyme मैंने आपको बताया था, क्या काम करता है, वो unzipping का काम करता है, तो यहां पर क्या होगा, हमारा सबसे पहला enzyme है, helicase enzyme, वो origin of replication को ढूनने निकलेगा, वो ढूंडेगा, पूरे DNA में जाके देखेगा, कि कहां पर 80 sequence होगा, ठीक है, वो देखेगा कि कहां पर 80 sequence वाला area होगा, वहां पर जाके अपना work स्टार्ट करेगा, helicase ने find out कर लिया, कि यह particular sequence है, वो हमारा क्या है, 80 sequence है, यहां पर helicase enzyme जाता है, और दोनों strengths के बीच में, जो hydrogen bonds होते हैं, उसका breakdown करना स्टार्ट कर देता है, यहां जाके यह इसको breakdown करना स्टार्ट कर देगा, यहां पर particular area में जाके यह यहां पर, breakdown करना स्टार्ट कर देता है, दीरे दीरे करके सारा का सारा यह, तो यहाँ पर एक Y-shape बन जाएगा, यह particular area क्या हो जाएगा, एक Y-shape की तरह बन जाएगा, जैसे कि हम ऐसे बात करते हैं, कुछ इस तरह से, और यहाँ पर helicase enzyme जाके, हमारे सारे bonds को तोड़ने लग जाएगा, यह तो जुड़े हुए यहाँ पर, तो helicase enzyme जाके, इसका breakdown करना start कर देगा, और धीरे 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 इस पूरे area को, यह unwind करने लग जाएगा, unzip करना start कर देगा, हमारे hydrogen bond का breakdown करने के लिए, next उसमें देखते हैं, image में, यह देखिए, इस वल image में आप देख सकते हैं, कि यह हमारा helicase enzyme है, helicase enzyme ने, यहाँ पर जो भी area था, यहाँ पर क्या किया, इन्होंने, इन्होंने hydrogen bond को breakdown करना start कर दिया, और इस direction में यह जाते हुए, दीरे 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 इसको पूरे को, hydrogen bond को unwind कर देगा, break कर देगा, और इस तरह से कुछ एक हमारे पास image मिल जाएगे, जिसको replication fork बोलते हैं, यह जो y-shape का बनता है न, यह y-shape का जो भी हमारा structure बन रहा है, इसको बोला जाता है, replication fork, all right, पहले वो थोड़े part को तोड़ेगा, वहाँ replication fork बनेगा, फिर उसके बाद वो दीरे दीरे आगे जाएगा, फिर यहाँ पर break करेगा, यहाँ replication fork बन जाएगा, फिर यह पूरे हमारे DNA strengths को break करता हुआ चला जाएगा, और यहाँ पर हमारा work start होगा, जो कि हम next slide में देखेंगे, हमने क्या बात की थी, हमने बोला था कि हमारा जो DNA molecule है, यह हमारा single DNA molecule हुआ, यह DNA molecule को separate किया जाएगा, separate कौन करेगा, helicase enzyme करेगा, फिर यहाँ पर आके नए DNA strengths बनने start हो जाएगे, तो हमारा next step है, initiation का, initiation में क्या होता है, हमारी new strengths बन जाती है, new strengths को बनाने के लिए एक और enzyme work करता है, जिसको बोला जाता है DNA polymerase enzyme, DNA polymerase enzyme, ऐसे builder enzyme work करता है, ठीक है, builder की तरह work करता है, यह, बनाने का काम करता है, DNA polymerase enzyme, इसकी दो conditions होती है, यहाँ पर आप देख सकते है, DNA enzyme क्या कर रहा है, यह हमारी template DNA हुई, जो हमारी parental DNA है, यहाँ पर Y-shape का DNA folk बनना start हो गया, और इस particular area में DNA polymerase जाके, new DNA की strands बनाने start कर देगा, ठीक है, तो यह वाला काम यहाँ पर start हो गया है, इसकी दो conditions होती है, दो conditions क्या है इसकी, कि जो मैं काम करूंगा, मैं single strand पर work करूंगा, मैं double strand पर work नहीं करूंगा, तो single strand के लिए इसका breakdown करना जरूरी था, जो कि हमने कर दिया है, और दूसरा है कि new strand की जो polarity होगी, वो 5' तो 3' होने चाहिए, मतलब जो नई strand बनेगी, वो 5' तो 3' है, मतलब कि जो old हमारे पस होना चाहिए, वो 3' से 5' की direction में होना चाहिए, 3' 5' direction में ही जाकर हमारा DNA polymerase work करेगा, तब भी यहाँ पर जो new strand बनेगी, वो क्या बनेगी, 5' से 3' की तरफ बनेगी, clear है, यह वाला point आपको clear है ना, तो हमारी जो new strand है, उसकी polarity क्या होनी चाहिए, 3' से 5' की polarity होनी चाहिए, तो हमने अभी तक क्या किया, हमने उसका helicase enzyme के through, यहाँ पर आप देख सकते हैं, helicase enzyme आया, helicase enzyme ने इसको unwind करना, start कर दिया, अब DNA polymerase बोल रहा है कि एरिया तो बहुत ज़्यादा बड़ा है, मैं यहाँ पर अकेले काम नहीं करूँगा, तो मुझे कुछ engineers की requirement होगी, हमारे पास RNA primase का, किसका रोलाता है, RNA primase का रोलाता है, हमने पहले भी बात की थी, एक और enzyme है RNA primase, RNA primase क्या करेंगे, वो primers को भेजेंगे, ठीक है, primers को भेजेंगे, तो क्या होता है, RNA primase 3 prime end पे एक छोटा सा RNA का segment अटाच कर देता है, यहाँ पर जाके यह छोटा सा RNA का segment अ attach कर देगा, यही segment जो है, यह π्राइमर के segment है, यहाँ पर छोटा चोटा सा यह rna primer आके bind हो जाता है, इसको rna segment को बनाए जाता है, फ्रेज हाल इसके ऊबाद क्या होगा, है ना, nucleotides, हमारे जो ATGC contents वगरा है, उन सब को ये ला देगा यहाँ पर, और बहुत ही easily यहाँ पे DNA polymerase आया, इसके संग bind किया, और DNTPs को लगाता गया, और हमारे पास new strand बनती गई, यहाँ helicase ने अपना काम करना start कर दिया, और यहाँ पे हमारे new strand बनती गई, smoothly यह strands हमारी बनती गई, यह जो smoothly यह strand बन रही है, बिना किसी रुकावट के इसको बोला जाता है, leading strand, क्योंकि यह lead कर रही है, क्या बोला जाता है, इसको leading strand, now coming to the next strand, अब इसमें भी बात करते हैं, अब इसमें क्या करेंगे, यहाँ पे तो एक problem है कि यह 5 प्राइम में आ रहा है, अब DNA polymerase की condition थी कि वो single strand पर काम करेगा, एक चीज़ तो यहाँ पे हो गई कि यह single strand है, second requirement थी कि जो parent strand रहेगा, उसकी polarity 3 प्राइम से 5 प्राइम है, तो मतलब इस particular location से तो इस start नहीं कर सकता है, इस condition में जब तक यहाँ पे हमारा helicase ने इसको unwind करना start किया था, RNA जाके यहाँ पे है, वो यह हमारी बनी है 5 प्राइम से 3 प्राइम के लिए, ठीक है, फिर थोड़ी देर के बाद helicase ने और थोड़ा सा unwind किया, unwind करके इस जगे पे आके वापस से primer आ गया, primer आ गया, तो DNA polymerase ने यहाँ पे वापस से 3 प्राइम और 5 प्राइम डिरेक्शन में एक और बना द दिया, फिर helicase यहाँ से थोड़ा सा और move करेगा, तो यहाँ छोटा सा एक और बन जाएगा, अब यह जो छोटे-छोटे तुकडों में यह DNA की strands बन रही है, यह छोटे-छोटे strands जो है, इसको बुला जाता है, Okaza की fragments, इसी particular को बुला जाता है, Okaza की fragment, जो problem create करता है, यह हाँ पर यह problem हुई, now DNA के small fragments यह हो गए हमारे Okaza की, क्योंकि यह टूटे-टूटे phases में आ रहे हैं, इसी लिए इस टूटे-टूटे phases को, इस strands को बुला जाता है, lagging strand, क्योंकि lag कर रहा है, lagging strand, यह हमारा lagging strand, हमने अब DNA की molecules तो मिल गए, बट इसमें बहुत सारे RNA segments प्रेजेंट हैं, now next step में DNA polymerase क्या करेगा, वो एक नए enzyme को बोलेगा कि आप आईए और आप इसको आपके जोड़ दीचे, यहाँ पर आते हैं हमारे DNA ligase, DNA ligase को हमने बोला था कि यह gluing enzyme की तरह काम करेगा, DNA ligase यहाँ पर आते हैं, और कहते हैं कि ठीक है, जो DNA polymerase हैं, वो आके आप पहले यहाँ से जो primers हैं, इनको remove करिए, तो DNA polymerase आके, सबसे पहले यहाँ पर जो यह हमारे RNA के fragments थे, इनको replace कर देते हैं, और इसकी जगह पर हमार DNA के fragments लेके आजाते हैं, जब यहाँ पर DNA के fragments आ गए, तो ligase क्या करता है, ligase इधर आता है, और आके, इधर इनको जोड़ना शुरू कर देता है, तो replace किस ने किया, DNA polymerase ने सभी primers को, सभी RNA primers को remove कर दिया, और यहाँ पर ligase ने आके उनको आपस में जोड़ दिया, और यह ब बिना दोनों ही हमारी अब leading strand हो गई है, अब कोई problem नहीं है, तो देखिए, यहाँ पर हमने क्या मिला, यहाँ हमारा parental duplex था, यहाँ हमारी progression हो रही है, DNA की जो fork progression हो रही है, यह हमारी leading strand के बारे में हमने पढ़ा था, जो कि बहुत smoothly बनती हुई जा रही है, यहाँ हमारे RNA primers हैं, ओकजा की fragments बने, lagging strand बने, बाद में कुछ और enzymes आएं, उन्होंने अपना work किया, तो lastly हम बात करते हैं, यहाँ पर recognition हुआ था हमारे औरी का, अनवाइटिंग हुई थी हमारे DNA की strand की, formation हुआ था, replication hook का, RNA primers ने primers को लेके आए, DNA polymerase ने new strands बनाए, leading and lagging strand बनी, DNA ligase ने join किये सारे ओकजा की fragments को, वापस हमारा proof reading हुआ गया, और two new strands from one DNA molecule बन गया, तो यही पूरा procedure था हमारा DNA replication का, जो कि बहुत easy process है, I hope आप लोगों को समझ में आया होगा, thank you so much.